बेगूसराय जिले में बेखौफ अपराधियों ने दिन दहाड़े एक बैंक में लूट की घटना को अंजाम दिया है। अपराधियों ने बैंक से छह लाख पचास हजार रुपए लूटकर फरार हो गए। इस घटना के बाद बैंक में अफरा तफरी का भी माहौल बन गया है। घटना चेरिया बरियारपुर थाना क्षेत्र के यूको बैंक की है। बैंक के कर्मचारियों ने बताया कि नकाबपोश अपराधियों ने हथियार के बल पर बैंक मैनेजर को बंधक बना लिया और लूट की घटना को अंजाम दिया। लूट की घटना सीसीटीवी में कैद हो गई है, जिसके आधार पर पुलिस डकैतों की पहचान में जुटी है। और इस खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ हमारे संवाददाता जितेंद्र जुड़ चुके हैं। जितेंद्र, दिन दहाड़े बैंक से लाखों रुपए चोर लूटकर फरार हो गए हैं, पुलिस कार्रवाई कर रही है, क्या कुछ सफलता अब तक हाथ लगी है जितेंद्र?
जी देखिए, मैं आपको बता दूं कि ये मामला चेरिया बरियारपुर थाना अंतर्गत आकोपुर।
जी, लगता है नेटवर्क प्रॉब्लम की वजह से हमारे संवाददाता से हमारी फोन लाइन पे बात अभी नहीं हो पाएगी, उनका कनेक्शन कट गया है। तो एक बार फिर से हम आपको बता दें, आप तस्वीरों में साफ देख सकते हैं ये जो घटना है बेगूसराय के चेरिया बरियारपुर थाना क्षेत्र की है, जहां पर यूको बैंक से लुटेरों ने हथियार बल लुटेरे जो कि बैंक में पहुंचे और दिन दहाड़े चोरी की घटना को अंजाम दे दिया है। और एक बार फिर से पुलिस के कार्यशैली पर सवालिया निशान खड़े कर दिए हैं। छह लाख पचास हजार रुपए लूटकर चोर दिन दहाड़े फरार हो गए हैं और इस घटना के बाद से ही बैंक में अफरा तफरी का आलम है। फिलहाल इस लूट की घटना जो है ये वारदात सीसीटीवी कैमरे में जो कि बैंक के परिसर में लगा था वहां पर कैद हो चुकी है और पुलिस पूरे मामले की छानबीन कर रही है।